Hello friends, welcome to my YouTube channel D P Educare. दोस्तों, आज हम लोग current affairs की छठवीं टेस्ट सीरीज हल करने वाले हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट सीरीज है ये। पच्चीस क्वेश्चन आपको मिलेंगे व्याख्या सहित। और चूंकि समीक्षा अधिकारी का मेंस आपको पता ही है कि होने वाला है चौबीस अप्रैल को, पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा बारह जून को होने वाली है और संभावना है कि R O A R O दो हज़ार बाईस भी इसी वर्ष होने की संभावना है नवंबर दिसंबर तक। तो इसलिए इन सभी परीक्षाओं को साथ ही high court हो गया, यूपी ट्रिपल एस सी हो गया, लेखपाल, बी डी ओ, रेलवे वगैरह, ठीक है, तो लोअर पीसीएस, इन सब के लिए भी ये current affairs बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि कोई भी एग्जाम हो current affairs अवश्य ही पूछा जाता है और मतलब डिपेंड करता है एग्जाम कैसा, लेकिन जो भी कमीशंस की एग्जाम्स होते हैं तो उसमें ठीक ठाक मात्रा में current affairs होता है। तो यहाँ पर हम आपको पूरा विस्तार से current affairs पढ़ाते हैं और इसमें आपके पूरे टॉपिक ही क्लियर कर देते हैं, जिसमें प्रश्न बनाते हैं उसकी पूरी व्याख्या दे देते हैं, इमेज से आपको समझा देते हैं ताकि एकदम से आपके दिमाग में वो चीज़ें घुस जाएं, कभी भूलें ना आप। बस है कि आपको थोड़ा सा याद रखना इन चीज़ों को। बाकी जो current affairs की पीडीएफ वगैरह है तो वो आप लोग ग्रुप से ले सकते हैं। आरओ मेंस का बैच चल रहा है, ro aro दो हज़ार बाईस के लिए बैच चल रहा है, पीसीएस दो हज़ार बाईस के लिए बैच चल रहा है, ठीक है। तो स्क्रीन पर नंबर दिया गया है six three nine three three five zero seven six nine, इस पर संपर्क करके व्हाट्सएप के माध्यम से या कॉल के माध्यम से आप लोग जुड़ सकते हैं। वन ईयर का आपको पूरा current affairs भी मिल जाएगा, करंट का ग्रुप है उसमें आप लोग जुड़ सकते हैं। जुड़ने की प्रक्रिया आपको इसी नंबर पर बताई जाएगी, आप लोग उस पर संपर्क कर लीजिएगा व्हाट्सएप पर या फिर कॉल करके, ठीक है। चलिए फिर शुरुआत करते हैं और आज के current affairs की पहला प्रश्न देखते हैं स्क्रीन पर क्या आता है। पहला प्रश्न है, राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप दो हज़ार इक्कीस में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? दस, चौदह, सोलह या बाईस। देख लेते हैं आंसर इसका। और इसमें सोलह पदक जीते हैं भारत ने। तो भारत ने ताशकंद यानी कि उज्बेकिस्तान में आयोजित राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप में सोलह पदक जीते हैं, जिसमें से चार स्वर्ण पदक हैं, सात रजत पदक हैं और पांच कांस्य पदक ये भारत ने जीते हैं। जो स्वर्ण पदक विजेता है उनके नाम दिए गए हैं सामने। यह है जेरेमी लाल रिनुंगा सड़सठ किलोग्राम वर्ग में, अंचिता सुली तिहत्तर किलोग्राम वर्ग में, अजय सिंह इक्यासी किलोग्राम वर्ग में और पूर्णिमा पांडे सत्तासी प्लस किलोग्राम वर्ग में इन्होंने स्वर्ण पदक जीते हैं। कुल पदक हैं सोलह और चार गोल्ड, सेवन आपके सिल्वर हैं और फाइव आपके ब्रॉन्ज हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि सी आई आई के औद्योगिक नवाचार पुरस्कार में प्रथम स्थान हासिल किया है। I I T Kanpur, I I T Roorkee, I I T Kharagpur या फिर आई I T Delhi.
सही आंसर देख लेते हैं और सही आंसर आपका है आई I T Roorkee. तो सी आई आई के औद्योगिक नवाचार पुरस्कार में most innovative research institutions category में आई I T Roorkee ने पहला स्थान हासिल किया है। वहीं आई I T Madras और Indian National Centre for Ocean Information Services Hyderabad क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं। ये पूरा डिटेल था इसका। पहला स्थान कौन सा था, दूसरा कौन सा था, तीसरा, ये तीनों स्थान बताए गए हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा मां उमिया धाम विकास परियोजना की आधारशिला कहां रखी गई है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या फिर गुजरात? आंसर देखते हैं और ये आपका गुजरात है। ये देखिए फोटो देख सकते हैं, यहाँ पर आधारशिला रखी गई थी। ये मंदिर जो है इस तरह से बनेगा। ग्यारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह ने अहमदाबाद के सोलह में उमिया माता धाम मंदिर और मंदिर परिसर की आधारशिला रखी है। उमिया देवी को कदब पाटीदारों की कुल देवी के रूप में पूजा जाता है। गुजरात में एक पाटीदार जाति होती है कदब पाटीदार, तो उनकी एक कुल देवी है उमिया, माँ उमिया धाम। तो ये जो है अपने वहाँ पूजते हैं, तो उसकी आधारशिला यहाँ पर रखी गई। पूरा मंदिर बनेगा, उसका मंदिर का पूरा परिसर बनेगा। मतलब ये जो फोटो दिखाया गया, मतलब इस तरीके का कुछ मंदिर होगा, ये मतलब विजन है। तो उसकी आधारशिला गृह मंत्री जी ने रखी है। Question number four, badminton world federation यानी बी डब्ल्यू एफ एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में किस भारतीय को चुना गया है? सानिया मिर्जा, पी वी सिंधु, साइना नेहवाल या मिताली राज? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर पी वी सिंधु। विश्व चैंपियनशिप पी वी सिंधु को पांच अन्य लोगों के साथ दो हज़ार पच्चीस तक बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। जो अन्य सदस्य हैं वो हैं Iris Wang, Robin Tabeling, Greysia Polii, Kim Soyoung और झेंग सी वेई। ठीक है, तो इतने जो है इसमें भारत की तरफ से पी वी सिंधु को चुना गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारतीय नौसेना ने किस स्वदेशी स्टील्थ विध्वंसक जहाज का पहला समुद्री परीक्षण किया है? ध्रुव, I N S Vikrant, Mormugao या वज्र प्रहार? और सही आंसर देखते हैं, यह आपका मोरमुगाओ। तो ये आप इसका जो है जहाज का फोटो देख सकते हैं। ये आपका जो है मोरमुगाओ है। मोरमुगाओ प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के तहत बनाया गया दूसरा युद्धपोत है।
इसका समुद्री परीक्षण अरब सागर में गोवा मुक्ति दिवस के अवसर पर किया गया। प्रोजेक्ट फिफ्टीन के तहत चार युद्धपोतों के निर्माण की योजना, यानी जो प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी है इसमें चार युद्धपोत बनाए जाएंगे और ये जो मोरमुगांव है ये दूसरा युद्धपोत है, जिसमें से पहले युद्धपोत I N S Visakhapatnam को हाल ही में कमीशन किया गया। कमीशन कमीशन का मतलब होता है कि मतलब उसको जो है सौंप दिया गया है सेना को और अपना वो पानी में उसको उतार दिया गया है, वो अपना काम करना शुरू कर देगा। दूसरा युद्धपोत मोरमुगांव अपने परीक्षण प्रक्रिया में, यानी जो दूसरा वाला ये जो है ये परीक्षण चल रहा है। इम्फाल व सूरत नामक दो युद्धपोतों का निर्माण कार्य जारी है। यानी कि पहला कौन हो गया? I N S Visakhapatnam, दूसरा मोरमुगांव, तीसरा इम्फाल और चौथा सूरत। ये चार जो है फिफ्टीन बी के तहत बनाए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत सरकार ने सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? New Development Bank, एशियाई बैंक, I am F या जर्मन बैंक? और सही आंसर आपका हो जाएगा जर्मन बैंक। तो भारत सरकार और जर्मनी विकास बैंक ने गुजरात में चालीस दशमलव तीन पाँच किलोमीटर की सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए छब्बीस मिलियन सॉरी छब्बीस मिलियन यूरो के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये जो है गुजरात में बनेगी वो योजना, यानी कि वो आ, मेट्रो रेल परियोजना है चालीस किलोमीटर की, तो उसके लिए जर्मनी विकास बैंक के साथ भारत ने समझौता किया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव का टैग दिया गया है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड या मध्य प्रदेश? और सही आंसर आपका हो जाएगा पंजाब। ये देखिए इस तरह से भगवान जगन्नाथ की यात्रा निकाली जाती है, पूरा डिटेल आपको बता देते हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री जी हैं चरण सिंह चरणजीत सिंह चन्नी ने भगवान कृष्ण बलराम रथ यात्रा, जिसको हम जगन्नाथ रथ यात्रा भी कहते हैं, लेकिन पूरा नाम है भगवान कृष्ण बलराम रथ यात्रा, को एक वार्षिक राज्य उत्सव घोषित किया है। भगवान श्री कृष्ण यानी कि जिनको हम भगवान जगन्नाथ के नाम से भी जानते हैं, बड़े भाई बलराम और छोटी बहन सुभद्रा, यानी भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम हैं, छोटी बहन कौन? सुभद्रा है, के साथ हर साल अपनी मौसी के घर जाते हैं। इसी कड़ी में इन तीनों की मूर्तियों को जगन्नाथ मंदिर में बड़े से रथ पर सवार किया जाता है। इसके बाद तीनों मूर्तियों को रथ यात्रा के लिए उनकी मौसी के घर गुंडीचा मंदिर में ले जाया जाता है। ये मतलब ये जो पूरी रथ यात्रा आपने सुना भी होगा, ये मतलब इसका मतलब ये है कि ये लोग अपनी मौसी के घर भगवान श्री कृष्ण उनके बड़े भाई बलराम और बहन सुभद्रा, ये तीनों लोग रथ में सवार होकर के अपनी मौसी के घर जाते हैं। तो इसी को जगन्नाथ रथ यात्रा के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर जाते हैं? गुंडीचा मंदिर में जाते हैं।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया? बीस दिसंबर, बाईस दिसंबर, चौबीस दिसंबर या छब्बीस दिसंबर? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर बाईस दिसंबर। तो भारत भारत दो हज़ार बारह से प्रत्येक वर्ष बाईस दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाता है। यह दिन गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। ये रामानुजन साहब का फोटो है, तो ये मनाया गया था, हर साल मनाया जाता है। दो हज़ार बारह से बारह सॉरी बाईस दिसंबर को ये मनाया जाता है। पूरा नाम है श्रीनिवास अयंगर रामानुजन, ये इनका पूरा नाम है। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में सुशासन सप्ताह दो हज़ार इक्कीस का आयोजन किया गया। दस से पंद्रह दिसंबर, पंद्रह से बीस दिसंबर, बीस से पच्चीस दिसंबर या पच्चीस से तीस दिसंबर। और सही आंसर आपका हो जाएगा बीस से पच्चीस दिसंबर के बीच, गुड गवर्नेंस डे पच्चीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। व्याख्या देख लेते हैं। कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के तहत प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग द्वारा बीस से पच्चीस दिसंबर को सुशासन सप्ताह दो हज़ार इक्कीस मनाया गया। सुशासन सप्ताह का आयोजन विदेश मंत्रालय, पंचायती राज मंत्रालय व ग्रामीण विकास मंत्रालय के सहयोग से मनाया गया है बीस से पच्चीस दिसंबर के बीच में। ये अटल बिहारी वाजपेयी हमारे जो पूर्व प्रधानमंत्री जी हैं, इनके जो है याद में मनाया जाता है बेसिकली। चलिए तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा फ्री स्मार्टफोन योजना की शुरुआत की गई है? उत्तर प्रदेश, दिल्ली, मध्य प्रदेश या फिर बिहार? और सही आंसर आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो इस योजना के तहत पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा युवाओं को साठ हजार स्मार्टफोन और चालीस हजार टैबलेट बांटे गए हैं। ध्यान रखिएगा, इतने जो है साठ हजार स्मार्टफोन थे और चालीस हजार टैबलेट बांटे गए हैं। आपके आसपास भी बच्चों को मिले होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा अपने स्कूली पाठ्यक्रम में जलवायु परिवर्तन का पाठ्यक्रम शामिल करने का निर्णय लिया गया है? उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान या महाराष्ट्र? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर महाराष्ट्र। महाराष्ट्र सरकार अगली पीढ़ी के लिए जलवायु जागरूकता और हरित मूल्यों को विकसित करने के लिए ग्रेट वन टू एट, यानी ग्रेड का मतलब यहाँ पर कक्षा से है, यानी कि एक से आठ तक एक व्यापक पाठ्यक्रम शुरू करने की प्रक्रिया में है। यह नया पाठ्यक्रम पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग और यूनिसेफ द्वारा विकसित किया गया है। इस पाठ्यक्रम को माझी वसुंधरा पाठ्यक्रम नाम दिया गया। ध्यान रखिएगा, ये देखिए मैंने इमेज लगा दिया है, माझी वसुंधरा अभियान या माझी वसुंधरा पाठ्यक्रम कहाँ पर? महाराष्ट्र में चलाया गया। ध्यान रखिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पूछा जा सकता है कि माझी वसुंधरा कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? महाराष्ट्र। या जलवायु पाठ्यक्रम को, जलवायु परिवर्तन को पाठ्यक्रम में कौन शामिल करेगा? महाराष्ट्र। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। हाल ही में चर्चा में रही टेदर क्रिप्टो करेंसी किस देश की है? वियतनाम, थाईलैंड, म्यांमार या कंबोडिया? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर म्यांमार। तो म्यांमार की नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट ने टेदर नामक दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी के उपयोग की अनुमति दी है। टेदर क्रिप्टो करेंसी का उपयोग आधिकारिक मुद्रा के रूप में किया जाएगा। तो ये आपका म्यांमार में जो नाम दिया गया है टेदर क्रिप्टो करेंसी, इस तरह का इसका लोगो बनेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में भारत व किस देश के मध्य आपराधिक मामलों में पारस्परिक कानूनी सहायता के लिए संधि पर हस्ताक्षर हुए हैं? जापान, फ्रांस, जॉर्जिया या पोलैंड? और सही आंसर आपका हो जाएगा पोलैंड। इस संधि से पारस्परिक कानूनी सहायता के माध्यम से आतंकवाद से जुड़े अपराधों सहित अन्य मामलों की जांच और पैरवी करने में आपसी क्षमता तथा प्रभावशीलता में वृद्धि होगी। क्वेश्चन नंबर चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर चलते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा मूल्य स्थिरीकरण कोष का गठन किस क्षेत्र के लिए किया गया है? ऊर्जा क्षेत्र, आधारभूत संरचना, टेलीकॉम क्षेत्र या उपयुक्त में से कोई नहीं। आंसर देख लेते हैं और सही आंसर है यहाँ कोई नहीं है। व्याख्या देखते हैं। केंद्र ने उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा के लिए प्याज, आलू और दाल जैसी कृषि उत्पादों की कीमतों में उतार चढ़ाव से निपटने के लिए मूल्य स्थिरीकरण कोष की स्थापना की है। ये जो है किसानों के लिए बेसिकली है ये।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अच्छे पड़ोसी तथा मैत्रीपूर्ण सहयोग संधि किन देशों के मध्य है? भारत व बांग्लादेश, रूस व चीन, भारत व अमेरिका या पाकिस्तान व चीन। और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर रूस व चीन के मध्य है। तो चीन और रूस अच्छे पड़ोसी तथा मैत्रीपूर्ण सहयोग संधि, ये संधि आपकी सोलह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को संपन्न हुई थी कि बीसवीं वर्षगांठ मना रहे हैं। दोनों पक्षों ने प्रत्येक पांच वर्ष पर इस संधि को बढ़ाने का निर्णय लिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रधानमंत्री द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से प्राकृतिक खेती विषय पर राष्ट्रीय सम्मेलन को कहां से संबोधित किया गया है? उत्तर प्रदेश, गुजरात, उत्तराखंड या हरियाणा। और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर गुजरात। ये देखिए मोदी जी संबोधित कर रहे हैं सम्मेलन को कॉन्फ्रेंस के माध्यम से। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री श्री अमित शाह, श्री नरेंद्र सिंह तोमर, गुजरात के राज्यपाल, गुजरात और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी उपस्थित रहे। किसानों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री जी ने कहा कि अब आज़ादी के सौवें वर्ष तक का जो हमारा सफ़र है वो है नई आवश्यकताओं, नई चुनौतियों के अनुसार अपनी खेती को ढालने का, यानी जो भी खेती में इम्प्रूवमेंट हो रहा है, जो भी इनोवेशन हो रहे हैं, तो उसी के अनुसार हमें अपनी खेती को ढालना होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, आठवां हिंद महासागर संवाद का आयोजन किस देश द्वारा किया गया? भारत, सऊदी अरब, इंडोनेशिया या ऑस्ट्रेलिया। और सही आंसर आपका यहाँ पर भारत हो जाएगा। एट्थ इंडियन ओशन डायलॉग, इस संवाद की मेजबानी विदेश मंत्रालय और भारतीय विश्व मामलों की परिषद ने संयुक्त रूप से की है। इस संवाद की मेजबानी leveraging digital technologies for health education development and trade in Indian Ocean Rim Association यानी कि I O R A member states theme के, यानी इतनी लंबी इसकी थीम है, आप इसको देख सकते हैं, ये थीम थी इसकी। और क्वेश्चन नंबर अठारह पर आते हैं, हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में इंडियन डेजर्ट कैट को देखा गया है? Kanha tiger reserve, Panna tiger reserve, Assam tiger reserve या पेंच टाइगर रिजर्व। और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर पन्ना टाइगर रिजर्व। ये देख सकते हैं इंडियन डेजर्ट कैट है। तो हाल ही में मध्य प्रदेश के पन्ना टाइगर रिजर्व में पहली बार एक इंडियन डेजर्ट कैट को देखा गया है। इंडियन डेजर्ट कैट को एशियाटिक वाइल्ड कैट या एशियन स्टेपी वाइल्ड कैट के नाम से भी जाना जाता है। पूछा जा सकता है क्योंकि पहली बार देखा गया है इस डेजर्ट कैट को।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हाल ही में नदी उत्सव कार्यक्रम का कब आयोजित किया गया है? सोलह से तेईस दिसंबर, बीस से पच्चीस दिसंबर, पंद्रह से बीस दिसंबर या फिर चौबीस से तीस दिसंबर के मध्य। और सही आंसर आपका हो जाएगा पंद्रह से बीस दिसंबर। नदी उत्सव सेलिब्रेटिंग रिवर्स, आज़ादी का अमृत महोत्सव। नदी उत्सव दो हज़ार इक्कीस एक अखिल भारतीय उत्सव है। इसका आयोजन जल शक्ति मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय, पर्यटन मंत्रालय और स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रव्यापी मिशन द्वारा सामूहिक रूप से किया जा रहा है। ये जो नदी उत्सव है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हाल ही में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में महिला सशक्तिकरण के विशेष कार्यक्रम में भाग लेकर स्वयं सहायता समूहों की सोलह लाख महिलाओं को एक हजार करोड़ रुपए हस्तांतरित किए हैं? वाराणसी, प्रयागराज, कानपुर या फिर आगरा। सही आंसर आपका हो जाएगा प्रयागराज। तो इस कार्यक्रम में दो लाख से अधिक महिलाओं ने भाग लिया। श्री मोदी जी ने महिलाओं की मदद के लिए दो सौ दो सौ दो पूरक पोषक आहार निर्माता इकाइयों की आधारशिला रखी और स्वयं सहायता समूहों के खातों में सीधे ही एक हजार करोड़ रुपए की राशि भेजी। इससे स्वयं सहायता समूह की करीब सोलह लाख महिलाएं लाभान्वित हुई हैं। जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं एस एच जी, उनकी महिलाएं लाभान्वित हुई हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना की शुरुआत कहाँ की गई है? अहमदाबाद, विशाखापट्टनम, बंगलुरु या चेन्नई? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर विशाखापट्टनम। हाल ही में National Thermal Power Corporation Limited द्वारा आंध्र प्रदेश में सिम्हाद्री संयंत्र में देश की पहली ग्रीन हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड परियोजना शुरू की गई है। ये विशाखापट्टनम के पास है, N T P C green hydrogen plant ये, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। कहाँ पर शुरू की गई है? ये आपकी शुरू की गई है आंध्र प्रदेश में सिम्हाद्री में। क्वेश्चन नंबर बाईस, हाल ही में किस राज्य के व्यास संरक्षण रिजर्व में चौबीस घड़ियालों को छोड़ा गया है? हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड या जम्मू कश्मीर? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर पंजाब। तो हाल ही में पंजाब वन और वन्य जीव संरक्षण विभाग ने World Wide Fund for Nature India के सहयोग से व्यास संरक्षण रिजर्व में चौबीस घड़ियाल छोड़े हैं। व्यास संरक्षण रिजर्व में घड़ियाल पुनरुत्पादन पंजाब सरकार का एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम है, यानी कि घड़ियालों के माध्यम से मतलब और घड़ियालों को पैदा किया जाएगा, इसलिए वहां पर छोड़े गए हैं।
तेईस क्वेश्चन नंबर, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया या वियतनाम? और सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर वियतनाम। सत्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को भारत और वियतनाम ने सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। दोनों देशों के मंत्रियों ने डिजिटल अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए अपने अपने देशों द्वारा की गई कई पहलों पर विचारों का आदान प्रदान भी किया है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने किस राज्य में बैलगाड़ी दौड़ के आयोजन की अनुमति दी है? सुप्रीम कोर्ट ने दिया है आदेश। तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल या महाराष्ट्र? सही आंसर आपका हो जाएगा महाराष्ट्र। ये देखिए बैलगाड़ी दौड़ इस तरह है, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है। सर्वोच्च न्यायालय ने महाराष्ट्र को संवैधानिक पीठ के समक्ष मामला लंबित रहने तक राज्य में बैलगाड़ी दौड़ आयोजित करने की अनुमति दे दी है। आमतौर पर इस तरह की दौड़ राज्य के कई हिस्सों जैसे पुणे और पश्चिमी महाराष्ट्र क्षेत्र में आयोजित की जाती है और इसे चार सौ साल पुरानी परंपरा माना जाता है। महाराष्ट्र में बैलगाड़ी दौड़ पर दौड़ पर प्रतिबंध लगा दिया गया था क्योंकि शीर्ष न्यायालय ने फैसला सुनाया था कि दौड़ पशु क्रूरता रोकथाम अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन है, इसलिए रोक लगा दी गई थी। अब जो है फिलहाल छूट दे दी गई है, अनुमति दे दी गई है। और आज का लास्ट क्वेश्चन आ जाइए, हाल ही में किस देश में भयंकर तूफान राय ने दस्तक दी है? जापान, फिलीपींस, इंडोनेशिया या कंबोडिया? आंसर आपको बताना है, जल्दी से कमेंट कीजिए आप लोग। और आज की सीरीज कैसी लगी आपको ये भी जरूर बताइएगा, आपको किस तरीके से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। और ग्रुप में जुड़ने के लिए स्क्रीन पर नंबर दिया गया उस पर आप संपर्क आप लोग कर लीजिए, ठीक है। तो जल्दी से फटाक से आंसर दीजिए, कमेंट कीजिएगा आप लोग, और हम आपको आंसर बता देते हैं। आपका है फिलीपींस। ये देखिए इस तरीके से नाव वाव कैसे बह गई, देख रहे हो, मतलब तुमसे ता जो नारियल ताड़ के पेड़ है कैसे जो है, और कितनी ऊंची लहरें पानी उठ रही हैं। तो दक्षिणी फिलीपींस में भयंकर तूफान राय के कारण भारी बारिश, बाढ़ और विनाश के कारण हजारों लोग प्रभावित हुए हैं और उन्हें दूसरी जगह शरण लेने के लिए मजबूर होना पड़ा है। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, thank you देखने के लिए, और फिर मिलते हैं अगली सीरीज में। तब तक के लिए जय हिंद।